गुड मॉर्निंग क्लास। आज हम लोग अभ्यास करेंगे। पहले हम लोग पहले के क्लास में दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द और चार अक्षर वाले शब्द बनाना सीखे। आज हम लोग बुक में जो अभ्यास है उसे करेंगे। सभी पेज नंबर 11 खोलेंगे। पेज नंबर 11, यहाँ है अभ्यास। अभ्यास, ये जितने भी अभ्यास यहाँ नीचे दिए गए हैं उसे हम लोग आज हल करेंगे। ये मौखिक, यहाँ क्वेश्चन नंबर वन में है पढ़ो, इसे हम लोगों को पढ़ना है। यहाँ जो शब्द दिया गया है उसे हम लोगों को पढ़ना है। ये है फल, घर, बस, कलम, बतख, पवन, अनवर, मलमल, झटपट, कटहल। फिर एक बार मेरे पीछे पीछे दोहराएंगे। फल, घर, बस, कलम, बतख, पवन, अनवर, मलमल, झटपट, कटहल। यहाँ है question number two. Question number two में चित्रों को उनके नाम से मिलाइए। यहाँ पर चित्र दिया गया है, यहाँ दोनों साइड में ये चित्र दिया गया है, उसके नाम से यहाँ शब्द दिया गया है, चित्रों के नाम दिया गया है, उसे हम लोगों को मिलाना है। यहाँ क्वेश्चन में बोला गया है, क्वेश्चन नंबर टू में चित्रों को उनके नाम से मिलाइए। यहाँ है नल, अजगर, कमल, अदरक, फल और बर्तन। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर है नल। यहाँ पर नल का पिक्चर देखेंगे, ये है नल। तो हम लोग नल, नल से हम लोग इसको इस प्रकार एरो लगाएंगे, मिलाएंगे। उसके बाद है अजगर। अजगर हम देखेंगे कहाँ पर है अज, अज, अजगर का पिक्चर, यहाँ पर है, तो हम लोग अजगर इस, इस प्रकार मिलाएंगे। उसके बाद है कमल, यहाँ है कमल का फूल, हम लोग फिर इसको कमल के साथ इस प्रकार मिलाएंगे। फिर है अदरक, यहाँ ये है अदरक। फल, यहाँ पर है फल का चित्र, ये फल को इस प्रकार हम लोग लाइन खींच के मिलाएंगे। ये है बर्तन, ये बर्तन से हम लोग इस प्रकार लाइन खींच के मिलाएंगे। तो हम लोग को इस प्रकार चित्र और शब्द को मिलाना हो गया। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, वर्ण मिलाकर शब्द लिखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ है वर्ण मिलाकर शब्द लिखिए। हम लोग को यहाँ जो वर्ण दिया गया है उसको मिला के क्या करना है, शब्द लिखना है। यहाँ हम लोग पहले भी सीखे, एक एक वर्ण से शब्द बनाना सीखे।
तो आज हम लोग जो यहाँ वर्ण दिया गया है उसको हम लोग मिलाकर शब्द लिखेंगे। यहाँ है प्लस का चिन्ह, प्लस का माने है जोड़ना। तो यहाँ जो वर्ण दिया गया है ये दोनों वर्ण को जोड़कर हम लोगों को शब्द लिखना है। जैसे यहाँ आप लोग देखेंगे का प्लस पा, कप। ठीक उसी प्रकार हम लोग नीचे लिखेंगे। यहाँ जो प्लस का चिन्ह है उसको हम लोग नहीं लिखेंगे तो ये शब्द बन जाता है। ये दोनों को जोड़ के लिखना है, दोनों को जोड़ के लिखने से शब्द बनता है। यहाँ पर हा प्लस ला, हा ला हल। यहाँ ओनली ये प्लस का चिन्ह को हटा देंगे, प्लस का चिन्ह नहीं लिखेंगे तो ये हा ला हल। इसी प्रकार हम लोग फिर नीचे देखेंगे चा प्लस रा प्लस ना, चरण। हा प्लस वा प्लस ना, हवन। का प्लस टा प्लस हा प्लस ला, कटहल। छोटा उ प्लस बा प्लस टा प्लस ना, उबटन। उसके बाद सभी पेज पलटेंगे। यहाँ है चित्रों को देखकर सही और गलत के निशान लगाओ। यहाँ पर चित्र दिया गया है, ये चित्र दिया गया है उसको सही और गलत करना है। जैसे यहाँ सबसे पहले चित्र देखिए, ये बस का चित्र है और यहाँ शब्द लिखा हुआ है। तो जो बस का नाम, यहाँ जो शब्द लिखा हुआ है ये बस है, तो कौन सा लेटर है, कौन सा अक्षर, कौन सा शब्द है बस। तो यहाँ है नल और बस, ये पिक्चर बस का है तो हम लोग बस में सही का निशान लगाएंगे और जो बस नहीं है, गलत शब्द है, उसमें इस प्रकार गलत का क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। तो ये बस है, यहाँ पर है बस का चित्र और यहाँ हम लोग ये है सही शब्द, तो यहाँ हम लोग सही लगाएंगे। ये है रथ, रथ और यहाँ शब्द लिखा हुआ है नल और रथ, तो कौन सा शब्द सही होगा? ये है रथ और ये नल है गलत। उसी प्रकार ये है बतख, ये है बतख, तो यहाँ शब्द लिखा हुआ है कलम और बतख, तो ये बतख है, ये बतख सही होगा, सही का निशान होगा और कलम है गलत। उसी प्रकार ठीक हम लोग यहाँ देखेंगे, ये है चरण, इसको चरण बोला जाता है। यहाँ शब्द है नल और चरण, ये चरण सही है और ये गलत का निशान है, ये गलत है। और यहाँ है ये अदरक का चित्र, यहाँ अजगर शब्द है और अदरक का शब्द है, ये अदरक है, ये अदरक सही होगा और ये है गलत। यहाँ ये ग्लास में शर, शरबत है, यहाँ शरबत का शब्द है और बरगद का, तो ये शरबत का सही होगा और ये बरगद गलत। और यहाँ पर है चित्र दिया गया है, इसको क्या करना है, आप लोगों को कलर करना है। तो सभी बच्चे इसे कलर करेंगे और ये आज का होमवर्क है। ये ये घर है, ये बतख है और ये अजगर, ये सभी को कलर करेंगे। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं page number thirteen. Page number thirteen में यहाँ दिया गया है बिना मात्रा वाले सब्जियों के नाम पढ़ो और रंग भरो। यहाँ पर है सब्जियों के नाम, ये जितने हैं हरी सब्जियाँ, इनके यहाँ नाम लिखा गया है। मटर, कटहल, अदरक, पर्वत, शलगम। फिर एक बार ये मटर है, यहाँ मटर शब्द भी नाम भी दिया गया है। ये कटहल है, यहाँ कटहल शब्द है। कटहल का यहाँ किस प्रकार हम लोग शब्द लिखते हैं, नाम लिखते हैं, इस प्रकार यहाँ सब नाम इन सब्जियों के नाम दिए गए हैं। मटर, कटहल, अदरक, परवल, शलगम। और इधर में देखेंगे ये ये भी सब्जियाँ हैं, किंतु इसमें कलर नहीं लगाया गया है। ये मटर है, कटहल है, अदरक है, परवल है, शलगम है। इसमें आप लोगों को कलर भरना है। ये आज का ये होमवर्क है और सभी बच्चे इसे अपने क्लास ये बुक पर ही अपना काम करेंगे। यहाँ पर कलर भरेंगे, इसमें कलर भरेंगे और आज का जो हम लोग अभ्यास कर लिए उसे सभी बच्चे अच्छी तरह पढ़ेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।